नमस्कार, गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। Fantasy Talent HuB YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, इस साल की शुरुआत बड़ी कमाल हुई है। पहले ही दिन ग्रैंड लीग में हमारे एक यूजर ने फोर्थ रैंक मारी है, डेढ़ लाख रुपए विन किए हैं और इसे हम ड्रीम स्टार्ट कह सकते हैं। दोस्तों, आप लोग भी ऐसा कमाल कर सकते हो। बस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक फॉलो कीजिएगा, पूरा ध्यान से सुना करो कि क्या कौन सा प्लेयर क्या कर सकता है, किस प्लेयर की क्या वीकनेस है, किस पर ज़्यादा फोकस करना है, किसको अवॉइड करना है, सब कुछ आपको डिटेल में मैं वीडियो में बताता हूँ। तो इसीलिए वीडियो को हमेशा स्टार्टिंग से लेकर एंड तक पूरा देखा करो। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हॉबर्ट ह्यूरिकेन्स और एडिलेड स्ट्राइकर्स के बीच होने वाले Big Bash League के मैच नंबर 26 के बारे में। और दोस्तों, इस वीडियो में हम बताएंगे कि राशिद खान कितने इंपॉर्टेंट हैं या नहीं है, मैथ्यू शॉर्ट क्या कर सकते हैं और कौन सा प्लेयर है जो जीएल में आपको कमाल करके देगा। लेकिन फ्रेंड्स, अगर अभी तक आप लोगों ने हमें Telegram पर ज्वाइन नहीं किया है तो Telegram पर ज्वाइन कर लेना। स्मॉल लीग की Final team आपको यहीं पर प्रोवाइड कराई जाती है। और साथ ही साथ दोस्तों, Rario Rario में जिन लोगों ने साइन अप नहीं किया है दोस्तों, मैं आपको Rario के बारे में डिटेल में बता देता हूँ कि होता क्या है। यहाँ पे आपको सिर्फ कार्ड को परचेस करने हैं। मेरे पास में 104 कार्ड है, पूरे 104 कार्ड, और मैं इन 104 कार्ड से फ्री में खेल सकता हूं जब तक ये प्लेयर क्रिकेट खेल रहे हैं। तो आपको क्या लगता है कि मैथ्यू वेड कल क्रिकेट बंद कर रहे हैं कि नहीं करेंगे? आने वाले कम से कम 5 से 7 साल तक और खेलेंगे। और मैथ्यू वेड का कार्ड मेरे पास है, मैं इनसे आईपीएल में, Big Bash League में, इंटरनेशनल क्रिकेट में सब जगह फ्री खेल सकता हूँ। तो अगर आप लोग भी चाहते हैं कि फ्री में अभी इन्वेस्ट करके, कम इन्वेस्ट करके ज़्यादा बेनिफिट कमाना चाहते हो तो Rario का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, साइन अप कर लीजिएगा। और अब स्टार्ट करते हैं और बात कर लेते हैं दोस्तों इस मैच के बारे में जो कि है हॉबर्ट ह्यूरिकेन्स और एडिलेड स्ट्राइकर्स के बीच में। ग्राउंड रिकॉर्ड से स्टार्ट करेंगे। जो ये मैच है दोस्तों, ये खेला जाएगा बेलेरिव ओवल होबर्ट में। अब आपको होबर्ट दिखा, आपको समझ में आ गया कि जो होम ग्राउंड है ये होबर्ट का रहने वाला है। इस मैदान पर अभी तक तिरपन मैचेस हो चुके हैं, जिनमें से इकतीस बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को विन किया है। मतलब यहाँ पर कई बार आपको ऐसा देखने मिलता है कि जो टीम पहले बैटिंग कर रही है उसको ज़्यादा बेनिफिट देखने मिलता है और टॉस जीतने वाली टीम यहाँ पर पहले बल्लेबाजी का फैसला कर सकती है, क्योंकि पहले बैटिंग करते हुए थोड़ा सा एडवांटेज मिल सकता है। सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने एक सौ, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने 22 मैचेस को विन किया है। एवरेज स्कोर जो है इस मैदान का वो एक सौ पैंसठ के आसपास है। दोस्तों, एक सौ पैंसठ का जो स्कोर है बहुत अच्छा स्कोर मानता हूं मैं टी ट्वेंटीज़ के अंदर। मतलब इस मैदान पर आपको बल्लेबाज ऐसे निकल कर आ सकते हैं जिन्हें आप अपना कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं, क्योंकि दोस्तों अगर एक सौ पैंसठ का स्कोर बन रहा है तो ऐसा नहीं होगा कि बीस या पच्चीस रन के स्कोर से इतना बड़े स्कोर बन जाए। कोई ना कोई एक बल्लेबाज ऐसा निकलेगा जो पचास से ऊपर का स्कोर जरूर करके देगा आपको। इस मैदान पे जो नॉर्मली स्कोर बनता है वो आप यहाँ पे देखिएगा एक सौ पचास से लेकर एक सौ सत्तर के बीच का होता है या फिर एक सौ सत्तर से लेकर एक सौ नब्बे के बीच का होता है। तो इसीलिए भी दोस्तों आपको ध्यान रखना है, बल्लेबाज को आप कैप्टन वाइस कैप्टन पिक कर सकते हैं। अब इस ग्राउंड पर खेले गए कुछ पुराने मैचेस के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो आखिरी मैच हुआ था वहाँ ज़्यादा बड़ा स्कोर बना नहीं। हॉबर्ट हिरिकेन ने 122 का स्कोर किया था, रेनेगेट ने 114 रन बना पाए थे। इस मैच में जिमी नीशम का 28 था, विल सदरलैंड ने 40 रनों का स्कोर किया। डेविड मूडी तीन विकेट निकाले थे, आर मेरेडिथ के खाते में तीन विकेट थे और दोनों दोस्तों राइट आर्म मीडियम है। और पावर प्ले में दोनों पारियों में हमने विकेट्स देखे थे। यहाँ पर जो 11 विकेट हैं वो फास्ट बॉलर्स के खाते में थे और 9 विकेट जो हैं वो स्पिनर्स ने निकाले थे। पिछला मैच बिल्कुल अगेंस्ट गया था ग्राउंड रिकॉर्ड के, लेकिन इसके पहले के मैचेस की अगर हम चर्चा करते हैं तो यहाँ पे आप क्या देखोगे, हीट ने किया 150 का स्कोर, जेम्स बेजली ने 44 रन किए, ये नंबर 8 पर बैटिंग करने आते हैं। थॉमस रॉजर्स ने 33 का स्कोर किया, ये नंबर 9 पर बैटिंग करते हैं। पावर प्ले में दोस्तों अच्छे खासे विकेट हमने यहाँ पर भी देखे हैं और फास्ट बॉलर्स को मिले 12, स्पिनर्स के खाते में 4 विकेट हैं। और नीचे आते हैं तो यहाँ पे आप देखोगे तिरसठ का स्कोर है, यहाँ पे बेन मैकडरमोट ने 110 किया, फिर यहाँ पे बेन मैकडरमोट ने 67 का स्कोर किया, जॉय क्लार्क के 50 थे। ये दोस्तों ये अब आ चुके हैं यहाँ पे टॉप ऑर्डर के प्लेयर। इसके और नीचे आते हैं तो यहाँ पे कर्टिस पैटरसन ने 78 का स्कोर किया है। बस एक सबसे बड़ी कॉमन चीज़ ये है कि अभी जो पिछले पांच मैचेस इस मैदान पर खेले गए, हर एक मैच में पावर प्ले में हमने विकेट ज़रूर देखा है। तो अगर आपको पावर प्ले का कोई ऐसा प्लेयर जो मतलब स्टार्टिंग में ओपन करने वाला कोई ऐसा प्लेयर जो आपको थोड़ा भी वीक लग रहा है तो आप इसे बिल्कुल ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि उसका विकेट जाना लगभग लगभग 90% तय आप मान के चल सकते हैं। इस मैदान के ऊपर फास्ट बॉलर्स के विकेट थोड़े से ज़्यादा आपको मिलेंगे। हालांकि दोस्तों पिछले दो मैचेस में ही ऐसा हुआ है जहां पर स्पिनर्स ने अच्छे विकेट निकाले, लेकिन अगर हम पिछले साल के कुछ स्टार्टिंग के मैचेस की बात करेंगे तो पहली पारी में स्पिनर्स को ज़्यादा विकेट नहीं मिले। तो सेकंड इनिंग में स्पिनर्स पर आप फोकस कर सकते हो, पहली पारी में थोड़ा सा कम फोकस भी करोगे तो भी आपका काम चल सकता है और फास्ट बॉलर्स का डोमिनेशन देखने मिलेगा। और नॉर्मली यहाँ पर आपको ओपनर जो है वो बेहतर करके देता है, क्योंकि दोस्तों जब आपको हाई स्कोरिंग ग्राउंड देखने मिलता है ना तो वहाँ पे नॉर्मली होता क्या है कि जो टॉप ऑर्डर के प्लेयर अच्छा करते हैं तब जाकर आपको हाई स्कोरिंग मैचेस देखने मिलते हैं, और जो लो स्कोरिंग ग्राउंड होते हैं ना वहाँ पर स्टार्टिंग के जो बल्लेबाज हैं उनको थोड़ी मुश्किलें आती हैं, तभी दोस्तों आप देखते हैं कि वहाँ पे लो स्कोर बनते हैं। तो यहाँ पर हम ये ये मान के चल सकते हैं कि पहली पारी में आपको टॉप थ्री अच्छा करके दे सकते हैं, उन्हें आप अपना कैप्टन वाइस कैप्टन बनाइएगा, उनमें से एक प्लेयर जरूर पावर प्ले में आपको विकेट देकर जा सकता है। अब उम्मीद करता हूं कि दोस्तों आप लोगों को ये जो ग्राउंड की मैंने समरी बताई है काफ़ी हद तक समझ में आई होगी। अगर कुछ डाउट है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है मैंने, वहीं पर आपको दोस्तों Telegram का लिंक भी मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों के हेड टू हेड परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों अगर आप लोगों को मेरा वीडियो समझ आता है ना तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करो, तभी मज़ा आता है मेहनत करने में कि आप लोगों को मुझे लगता है कि आप लोग मुझे मोटिवेट कर रहे हैं और साथ ही साथ आप लोगों का सपोर्ट देखने मिलता है। दोनों टीमों ने टोटल अट्ठारह मैचेस खेले हैं। इन 18 मैचेस में से स्ट्राइकर ने 11 मैचेस को विन किया है, हरिकेन ने 7 मैचेस को विन किया, तो पलड़ा जो भारी है वो स्ट्राइकर्स का है।
अब इन दोनों टीमों ने दोस्तों सोमवार के दिन, मंडे का दिन है, आज मंडे का दिन है, इन दो सोमवार के दिन इन दोनों टीमों ने टोटल दो मैचेस खेले हैं और वो दोनों मैचेस जीते हॉबर्ट ह्यूरिकेन्स ने। हालांकि आप यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि ह्यूरिकेन ने कम ही मैचेस को विन किया है, लेकिन उसमें से दो मैचेस जो है वो उन्होंने मंडे के दिन विन किए हैं, तो सोमवार का दिन इनके लिए बेहतर हो सकता है। अब यहाँ पे लास्ट टाइम जब ये दोनों टीमें आमने सामने हुई तो स्ट्राइकर ने 188 का स्कोर किया था, जिसमें एलेक्स कैरी के 67 थे, मैथ्यू शॉर्ट ने 89 का स्कोर किया था। Peter Siddle 4 wicket, Henry Thornton 2 wicket, Harry Conway 2 wicket है। दूसरी तरफ कैलेब जेवेल ने 35 किया, डार्सी शॉर्ट के 56 थे, टिम डेविड का 21 था, आर मेरेडिथ और थॉमस रोजर्स ने दो दो विकेट निकाले। यहां पर आप फिर से डार्सी शॉर्ट का नाम रिपीट देखेंगे। इसके बाद टिम डेविड का नाम रिपीट है। हालांकि बहुत बड़ा स्कोर नहीं है, लेकिन 25 या 30 का स्कोर अगर आपको मिल रहा है और अगर आपको बैटिंग सेक्शन में कोई दूसरा ऐसा प्लेयर नहीं दिख रहा जो आपको इतना भी स्कोर करके दे पाएगा, तब आप टिम डेविड को पिक कर सकते हो। यहाँ संदीप लेमिचाने हैं, दो विकेट निकाले। तो दूसरी तरफ मैथ्यू शॉर्ट का नाम रिपीट हुआ, फिर पीटर सिडल ने पांच विकेट निकाले, यहाँ पे चार थे, यहाँ पर पांच विकेट हैं और राशिद खान ने निकाले थे दो विकेट। अब चलिए दोस्तों यहाँ से हम दोनों टीमों के प्लेयर्स के रिकॉर्ड के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम हॉबर्ट ह्यूरिकेन्स के बारे में बात करेंगे और उनका वेन्यू रिकॉर्ड मैं आपको दिखाने वाला हूँ। वेन्यू रिकॉर्ड दोस्तों क्यों ज़रूरी है, इससे आपको ये पता चल जाएगा कि इस मैदान पर इस टीम के किस खिलाड़ी ने कैसा परफॉर्मेंस करके दिया है। तो पहला नाम है दोस्तों मैथ्यू वेड का। मैथ्यू वेड ने 21 पारियां खेली हैं इस मैदान के ऊपर, जिसमें इनका 23 का एवरेज है, चार बार 50 से ऊपर का स्कोर है। मतलब बहुत अच्छा रिकॉर्ड नहीं है क्योंकि ये इनका होम ग्राउंड है। होम ग्राउंड में आपने 21 में से मात्र चार पारियों में ही 50 से ऊपर का स्कोर किया है। दूसरा नाम है बेन मैकडरमोट का। बेन मैकडरमोट ने 25 पारियां खेली हैं, 833 का स्कोर किया है, 41 का एवरेज है और 6 बार 50 से ऊपर का स्कोर है। इसमें एक शतक भी शामिल है जिसमें उन्होंने 110 रनों का स्कोर किया था। डार्सी शॉर्ट उनतीस पारी छः नौ सौ उनहत्तर रन, इनके खाते में आठ बार पचास से ऊपर का स्कोर है और 96 इनका हाईएस्ट स्कोर। ये जो तीनों प्लेयर है ना दोस्तों, ये टॉप थ्री में ही खेलने आते हैं और इन तीनों का रिकॉर्ड आप देख सकते हो। मैंने आपको ऊपर पहले ही समझाया था कि इस मैदान पर टॉप थ्री बड़ा कमाल करते हैं और ये तीनों player Matthew Wade, Ben McDermott और डार्सी, ये टॉप थ्री में बैटिंग करते हैं। इसके बाद है दोस्तों कैलेब जेवेल, नौ पारी में एक सौ चवालीस है, अट्ठारह का एवरेज है और टिम डेविड है जिन्होंने बारह पारी में एक सौ पचासी किया है और एक बार पचास से ऊपर का स्कोर इनके खाते में भी दर्ज है। अब आते हैं दोस्तों गेंदबाजों पे। जॉयल पेरिस ने निकाले हैं तीन पारियों में तीन विकेट, आर मेरेडिथ के खाते में सत्रह में चौबीस है और नेथन एलिस के पास में सोलह में बाईस विकेट है। हालांकि दोस्तों इन दोनों का जो हाईएस्ट है वो अभी तक देखा जाए तो जीएल बनाने के लायक नहीं, क्योंकि तीन विकेट पर हम जीएल विन नहीं कर सकते। तो अभी तक इन्होंने इस मैदान पर जो सत्रह और सोलह सोलह पारियां खेलनी है उसमें इन्होंने तीन विकेट ही हाईएस्ट निकाला हुआ है। तो ये जो दोनों प्लेयर है अभी हमारी कैप्टन वाइस कैप्टनसी की लिस्ट से थोड़ा सा दूर हो चुके हैं जीएल के लिए। हालांकि पिछले ही मैच में नेथन एलिस के खाते में चार विकेट आए थे। अब यहाँ पे प्लेयर का परफॉर्मेंस और उनकी वीकनेसेस के बारे में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम डार्सी शॉट के बारे में देखने वाले हैं। डार्सी शॉट इस पूरे सीजन में देखा जाए तो कुछ भी खास नहीं कर पाए। पिछले मैच में एक ओवर की गेंदबाजी मिली जरूर थी, लेकिन उसमें भी दोस्तों उन्होंने कुछ कमाल नहीं किया। तेरह पारी 626 रन, 50 से ऊपर का एवरेज, ये इनका एडिलेड स्ट्राइकर्स के खिलाफ रिकॉर्ड है जो कि बहुत कमाल है। दोस्तों 50 परसेंट मैचेस में 50 से ऊपर का स्कोर है, तेरह पारियों में सात पचास है। पहले बैटिंग करते हैं तीन पचास, सेकंड बैटिंग करते हैं चार पचास। अब दोस्तों स्मॉल लीग में तो कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बनाएंगे क्योंकि अभी तक इस टूर्नामेंट में कुछ भी अच्छा नहीं किया है, लेकिन लेकिन आप इन्हें जीएल में अपना कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। आप बिल्कुल नोट करिएगा डार्सी शॉर्ट का नाम आप जीएल में एज अ कैप्टन या फिर एज अ वाइस कैप्टन के लिए। अब इस टूर्नामेंट के अंदर अभी तक इन्हें चार बार तो राइट आर्म मीडियम ने आउट कर दिया। राइट आर्म मीडियम इन्हें परेशान कर रहे हैं। और अगर हम वीकनेस की बात करें, जो इनकी कमजोरी है, उसमें ना तो ये लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर को अच्छा खेल पाते हैं, ना ही ये राइट आर्म फास्ट बॉलर को अच्छा खेल पाते हैं। इस टीम के पास में जो सामने टीम है एडिलेड की, उनके पास में कोई लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर तो नहीं है, लेकिन राइट आर्म फास्ट बॉलर मौजूद हैं। एक नहीं दो राइट आर्म हैं, जिसमें एक है वेस अगार और दूसरा है हेनरी थॉर्नटन। हेनरी थॉर्नटन ने पहले भी इन्हें एक बार आउट किया हुआ है और एक है दोस्तों पीटर सिडिल, जो कि पहले इन्हें तीन बार आउट कर चुके हैं। दोस्तों ये इनकी वीकनेस वाले गेंदबाज है और ये इनका प्लेयर बैटल है। प्लेयर बैटल इनका चल रहा है पीटर सिडिल से। इसके बाद दोस्तों नंबर दो पर आपको मिलेंगे बेन मैकडरमोट। पिछले मैच में हालांकि दोस्तों दूसरा प्लेयर ओपन करने आया था, लेकिन यहाँ पे बेन मैक बेन मैकडरमोट जो कि टीम में वापसी कर चुके हैं, ये आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। इन्होंने इस टूर्नामेंट में अभी उतना कुछ खास किया नहीं, दो बार सत्रह रनों का स्कोर किया है। स्ट्राइकर के सामने भी इनका रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है, तैंतीस का एवरेज है, हालांकि एक शतक जरूर लगाया है। अगर आप ये शतक हटा दें यहाँ से तो इनके खाते में रन बचेंगे सिर्फ दो सौ रन, मतलब ग्यारह पारियों में दो सौ रन बचेंगे, जिसमें आप एवरेज लगा सकते हो लगभग बारह या पंद्रह के आसपास का। अब इनको इस टूर्नामेंट में दो बार तो लेफ्ट आर्म मीडियम ने आउट कर दिया, एक बार ऑर्थोडॉक्स ने आउट किया है। लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने इनका अट्ठारह का एवरेज है, लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाज के सामने इनका अठारह का एवरेज है। अब चूंकि इस टीम के पास में, स्ट्राइकर के पास में कोई भी लेफ्ट आर्म मीडियम नहीं है, लेकिन अगर हम प्लेयर बैटल की बात करते हैं तो आप क्या देखेंगे, मैथ्यू शॉर्ट जो कि पावर प्ले में गेंदबाजी करते हैं, वो इन्हें एक बार आउट कर चुके हैं। पीटर सिडिल दोस्तों ये तीन बार इन्हें आउट कर चुके हैं और राशिद खान भी इन्हें तीन बार आउट कर चुके हैं। अब हमने यहाँ पर क्या देखा, रिपीट नाम कौन सा है दोस्तों, वो है पीटर सिडल का। एक बैटल हमने ऊपर डार्सी शॉट के साथ में देखी, दूसरी बैटल हम देख रहे हैं यहाँ पे बेन मैकडरमोट के साथ में। अब नंबर तीन पर आपको मिलेंगे मैथ्यू वेड। दोस्तों अगर बैटिंग ऑर्डर चेंज होता है ना तो वो मैं आपको Telegram पे क्लियर करूंगा, तो Telegram पे आप रहोगे तो आपको बेनिफिट मिलेगा, फ्री में आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है, मैं आप लोगों से कोई भी चार्ज नहीं लेता हूँ। और अगर आपसे कोई मेरे नाम से कुछ भी रुपये लेता है तो बिल्कुल मत दीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए लास्ट मैच में वेड ने लगाया था पचास, और स्ट्राइकर के सामने भी इनका लगभग 50 का एवरेज है, जिसमें दो पचास और एक शतक शामिल है। दोनों पारियों में अच्छी बैटिंग की है, खासतौर से पहली पारी बड़ी कमाल थी जिसमें 119 का एवरेज है, मैक्सिमम मैचेस में नॉट आउट है। और यहाँ देखा जाए दो बार राइट आर्म मीडियम इन्हें आउट कर चुका है, लेकिन इनके अगर हम कमजोरियों की बात करें तो राइट आर्म फास्ट बॉलर के सामने इनका 8 का एवरेज है और ऑफ ब्रेक के सामने 21 का एवरेज है। यहाँ पे आपको वैस अगार और हेनरी थॉर्नटन नजर आएंगे जो कि राइट आर्म फास्ट बॉलर है। इन दोनों का नाम फिर से रिपीट हुआ है और पीटर सिडल का नाम भी हम ऑलरेडी दो बार दिख चुके हैं। इसके बाद कैलेब जेवेल, इन्होंने चार पारियों में मात्र चौंसठ का स्कोर किया है, इनका 16 का एवरेज है। अगर ये ओपन करते हैं दोस्तों, क्योंकि इन्होंने भी ओपन किया हुआ है, अगर ये ओपन करते हैं तो बिल्कुल आप इन्हें ड्रॉप कर सकते हो। रिकॉर्ड उतना कुछ खास है नहीं और पिछले दो सालों के अंदर भी इनका 18 का एवरेज है। और पहले बैटिंग करते हुए हालांकि इन्होंने एक बार 50 से ऊपर का स्कोर ज़रूर किया है। इनकी जो कमजोरी है उसमें राइट आर्म मीडियम और लेग ब्रेक के सामने इन्हें ज़्यादा समस्याएं होती हैं। यहाँ पर आपको राशिद खान मिलेंगे जो कि पहले भी इन्हें दो बार आउट कर चुके हैं, वो भी मात्र तीन गेंदों के अंदर। तीन गेंदों के अंदर दो बार आउट कर चुके हैं। इन्होंने टोटल चार पारियां खेली हैं स्ट्राइकर के सामने, जिनमें से दो बार तो इन्हें राशिद खान ने आउट किया है। इसके बाद आप पीटर सिडल, वैस अगार और हेनरी थॉर्नटन का नाम देखेंगे राइट आर्म मीडियम के तौर पे, तो ये तीनों प्लेयर का नाम आप यहाँ तीसरी बार देख रहे हैं। इसके बाद दोस्तों टिम डेविड है, पांच पारी में सौ रनों का स्कोर किया है, तैंतीस का एवरेज है, हाईएस्ट सिर्फ 28 का है, हाईएस्ट सिर्फ 28 का है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और सत्तावन पारी 1228 रन 25 का एवरेज है और तीन बार 50 ये पिछले एक साल में कर चुके हैं। पहले बैटिंग करते हुए सभी तीनों मैचेस में 50 किया है। अगर आप टिम डेविड से उम्मीद कर रहे हो कि आपको कुछ स्कोर करके दें तो स्पेशली आप पहले बैटिंग कर रही हो जब ये टीम, तब इन पर फोकस करिएगा। लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने ये दो बार अपना विकेट दे चुके हैं, लेफ्ट आर्म मीडियम को नहीं खेल पाते हैं ये बेहतर तरीके से। यहाँ पे इनकी कमजोरी में भी देखोगे कि लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने इनका सत्तर का एवरेज है। अब यहाँ पर ना तो लेफ्ट आर्म मीडियम है ना ही ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज, ये दोनों गेंदबाज आपको सामने वाली टीम में नहीं मिलेंगे। तो ये जो प्लस पॉइंट मिलता है ये टिम डेविड के खाते में जाएगा। लेकिन एक बैटल आपको देखने मिलेगी जो कि है पीटर सिडल से। पीटर सिडल चौदह गेंदों में 21 रन देकर तीन बार इन्हें पहले भी आउट कर चुके हैं, क्योंकि पीटर सिडल पिछले साल मैक्सिमम मैचेस में डेथ ओवर्स में गेंदबाजी कर रहे थे, इस साल उन्होंने इतना ज़्यादा डेथ ओवर में गेंदबाजी नहीं की। इसके बाद आसिफ अली हैं, उनतीस पारी चार सौ इकतालीस रन सोलह का एवरेज है, एक बार पचास से ऊपर का स्कोर है। दोस्तों ह्यूरिकेन से अभी फ़हीम अशरफ जुड़ चुके हैं, जिमी नीशम बाहर गए हैं और फ़हीम अशरफ जुड़ चुके हैं। तो अगर फ़हीम अशरफ खेलते हैं तो उनका रिकॉर्ड मैं आपको Telegram पे शेयर कर दूंगा। और यहाँ पे देखिएगा राइट आर्म मीडियम इन्हें चार बार आउट कर चुका है। इनकी वीकनेसेस की जो लिस्ट है वो लगभग लंबी है, मतलब पूरी टीम इन्हें परेशान कर सकती है, जिसमें वैस अगार, थॉर्नटन, राशिद और पीटर सिडल। सिडल का नाम हमने पांचवी बार देखा है। अगर इन पांच में से ये तीन विकेट भी निकालते हैं ना तो दोस्तों आपके स्मॉल लीग जीएल में बहुत अच्छी चॉइस बन जाएंगे। और वैस अगार और इसके अलावा थ्रॉन्टन का नाम भैया हम यहाँ पे चौथी बार देख रहे हैं। अब आते हैं दोस्तों शादाब खान पे। अब नंबर तीन पे बैटिंग से सीधे आ चुके हैं नंबर सात पर। चौंतीस पारियों में पाँच सौ उनहत्तर रन, पंद्रह का एवरेज है, दो बार पचास से ऊपर का स्कोर है। गेंदबाजी में उनतालीस पारियों में पैंतालीस विकेट निकाले हैं। राइट आर्म मीडियम इन्हें तीन बार आउट कर चुका है। पहले गेंदबाजी करते हुए बाईस में बीस विकेट हैं, सेकंड गेंदबाजी करते हुए सत्रह में पच्चीस है। मतलब कमाल अगर देखना है तो आप सेकंड इनिंग में देख सकते हो। इसके बाद है दोस्तों पैट्रिक डूले, पाँच पारी नौ विकेट इनके खाते में दर्ज हैं। और इसके बाद दोस्तों जॉयल पेरिस हैं, चार पारी तीन विकेट इनके खाते में दर्ज हैं और बत्तीस पारियों में सत्ताईस विकेट इन्होंने निकाले हुए हैं पिछले अपने कैरियर में। पहले गेंदबाजी करते हैं तो चौदह विकेट हैं, सेकंड गेंदबाजी में पंद्रह में तेरह विकेट हैं। फिर दोस्तों आर मेरेडिथ, सात पारी में आठ विकेट इन्होंने निकाले हैं अभी तक स्ट्राइकर्स के सामने और छत्तीस पारियों में तैंतालीस विकेट पिछले दो सालों के अंदर निकाल चुके हैं, जिसमें पहले गेंदबाजी करते हैं तो सत्रह में चौबीस विकेट है, सेकंड गेंदबाजी में उन्नीस में उन्नीस विकेट है। और अंत में नेथन एलिस आपको मिलेंगे जिन्होंने पांच पारियों में सात विकेट निकाले हुए हैं स्ट्राइकर्स के सामने और अड़तालीस पारियों में पचपन विकेट इनके खाते में दर्ज हैं जो कि उन्होंने पिछले दो सालों के अंदर निकाले हैं। पहले गेंदबाजी करते हुए ज़्यादा अच्छा करते हैं कंपेयर टू सेकंड इनिंग। अब यहाँ पे देखिएगा, आ, हमारे एक यूज़र दोस्तों जो बड़े दिन से कह रहे थे कि मुझे बताओ, मतलब हमें ये बताओ कि कौन सा प्लेयर कब कितने ओवर करता है, तो वो मैं आपको यहाँ पे अब क्लियर कर देता हूँ, उनका डाउट भी क्लियर हो जाएगा। बड़े दिनों से परेशान थे और मैं सही नहीं कर पा रहा था। आप यहाँ पे देख लीजिए। इसके लिए दोस्तों भाई आप कमेंट ज़रूर करिएगा आज। यहाँ पे देखना जॉयल पेरिस, मेरेडिथ और नेथन एलिस, ये तीनों पावर प्ले में एक एक ओवर कर रहे थे। पिछले मैच में दो ओवर डाले थे पैट्रिक ने और डेथ में आपको मिल रहे थे जॉयल मेरेडिथ, नेथन एलिस दो और शादाब खान का एक ओवर देखने मिल रहा था। पिछले मैच में जमी निशम के कुछ ओवर्स थे, अब चूंकि वो नहीं खेलेंगे तो उनके जो ओवर है वो इनमें ही डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। आप स्क्रीनशॉट लेके और अच्छे तरीके से देख लीजिएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों एडिलेड स्ट्राइकर्स के बारे में। जिन लोगों ने दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया है अभी तक, लाइक ज़रूर कर देना और साथ में दोस्तों Rario को साइन अप करना मत भूलिएगा। Rario पर साइन अप कर लेना अगर आप चाहते हो कि फ्री में विनिंग्स लगातार होती रहे तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, साइन अप करो जाके। मैथ्यू शॉर्ट दो पारियों में पाँच रन है और क्रिस लिन ने छः पारी में एक सौ चालीस रनों का स्कोर किया है, एक बार पचास से ऊपर का स्कोर है इस मैदान के ऊपर। हैरी निल्सन ने एक में आठ किया है, थॉमस केली ने एक में अट्ठाईस किया है। फिर है दोस्तों राशिद खान, इस मैदान पे इनके पास में है पाँच विकेट। पीटर सिडल के खाते में है दोस्तों चार विकेट, हालांकि इनका हाईएस्ट उतना अच्छा नहीं है इस मैदान का। वेस अगार के पास में तीन में चार है और हेनरी थॉर्नटन ने पाँच में तेरह विकेट निकाले हैं इसी मैदान के ऊपर, जिसमें उनका हाईएस्ट है चार विकेट का। अब यहाँ से पहला नाम है एडिलेड स्ट्राइकर्स की तरफ से हेनरी हंट का। पिछला मैच इनका बड़ा अच्छा रहा था। अभी तक इन्होंने अपने कैरियर में आठ ही पारियां खेली हैं जिसमें एक सौ इक्यावन रनों का स्कोर किया है। इनको दिक्कत है दोस्तों लेफ्ट आर्म मीडियम से और दूसरी समस्या है इन्हें लेग ब्रेक से।
ये दोनों गेंदबाज आपको मिल जाएंगे जॉयल पेरिस और शादाब खान के तौर पे सामने वाली टीम में। फिर आते हैं दोस्तों यहाँ पे नंबर दो मैथ्यू शॉर्ट पे। मैथ्यू शॉर्ट पिछले तीन मैचेस से बैटिंग बड़ी ख़राब की है और इनका बैटिंग परफॉर्मेंस अगर हम ह्यूरिकेन के खिलाफ देखते हैं तो 35 का एवरेज है, जो कि काफ़ी हद तक डिसेंट है और छः पारियों में दो विकेट निकाले हैं। पिछले दो सालों के अंदर तो इनका 32 का एवरेज है, पाँच बार 50 से ऊपर का स्कोर है। इनकी कमजोरियों की अगर बात करें तो चाइना मैन के सामने 17 का एवरेज है। हालांकि दोस्तों सामने वाली टीम में चाइना मैन है, आपको बता दूं दोस्तों डार्सी शॉर्ट है जो कि चाइना मैन गेंदबाजी करते हैं, लेकिन उनसे उतनी रेगुलर गेंदबाजी कराई नहीं जाती है। दूसरी समस्या लेग ब्रेक है इनकी, लेग ब्रेक के सामने इनका 18 का एवरेज है। शादाब खान है जो इनकी वीकनेस वाले गेंदबाज हैं, लेग ब्रेक गेंदबाजी करते हैं और नेथन एलिस हैं दोस्तों 11 गेंदों में 12 रन देकर दो बार इन्हें पहले आउट कर चुके हैं। एलिस से इनका प्लेयर बैटल आपको देखने मिलेगा। फिर नंबर तीन पे क्रिस लेन आपको मिलेंगे, इनका रिकॉर्ड बड़ा कमाल है, 50 का एवरेज है। हमने एक 50 का एवरेज सामने वाली टीम में शॉट का देखा था, डार्सी शॉट का, यहाँ पे क्रिस लेन का देख रहे हैं, तो इनको भी हम कैप्टन वाइस कैप्टनसी की लिस्ट में रखेंगे जीएल के लिए। क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे तीन बार 50 ये कर चुके हैं, पहले बैटिंग करते हुए दो पचास है। इनको परेशान जो करता है दोस्तों उसमें चाइना मैन है। अगर शॉर्ट गेंदबाजी पूरे अपने दो से तीन ओवर करें ना तो आपको कम से कम दो विकेट निकाल कर दे सकते हैं। और ऑफ ब्रेक के सामने इनका 19 का एवरेज है। अब यहाँ ना तो आपको ऑफ ब्रेक मिल रहा है, ना ही आपको चाइना मैन गेंदबाजी करता हुआ दिख रहा है, तो लेन के पास में भरपूर चांस है कि आपको बराबर स्कोर करके दें। अब नंबर चार पर एडम हॉस मिलेंगे, इनका 31 का एवरेज है। लास्ट मैच में 56 not out किया, सात बार 50 कर चुके हैं, जिनमें से चार पचास पहले बैटिंग करते हुए है, तीन पचास सेकंड बैटिंग करते हुए है। राइट आर्म मीडियम के सामने तीन बार अपना विकेट दिया है और ऑफ ब्रेक के सामने दोस्तों यहाँ आप क्या देख रहे हैं, पंद्रह का एवरेज है इनका, लेग ब्रेक के सामने बीस का एवरेज है। शादाब खान जो है दोस्तों लेग ब्रेक गेंदबाजी करते हैं, ऑफ ब्रेक आपको ज़रूर यहाँ पर नहीं दिखेंगे। अब जो एक खास चीज़ हमने देखी इस टूर्नामेंट में इनकी, वो ये कि जब इन्होंने पहले बैटिंग की है तब 40, 4 और 18 का स्कोर किया है। सेकंड बैटिंग करते हुए दो मैचेस में not out रहे और अच्छी बैटिंग की है, तो स्पेशली सेकंड बैटिंग ज़्यादा बेहतर कर रहे हैं ये। फिर आते हैं दोस्तों यहाँ पे कॉलिन डी ग्रैंडहोम पे, लास्ट मैच में इन्होंने तीन ओवर डाले थे क्योंकि पीटर सिडल के ओवर पिट गए थे, इस बात का ध्यान रखना। अगर पीटर सिडल के ओवर नहीं पिटते हैं तो इनके ओवर आपको इतने ज़्यादा देखने नहीं मिलेंगे। और रही बात इनकी बैटिंग की, तो दोस्तों ये 15 से 20 रन वाले प्लेयर ही हैं, बहुत ज़्यादा से ज़्यादा 30 तक चले जाते हैं। और इनका गेंदबाजी परफॉर्मेंस कुछ ऐसा है कि 14 पारियों में चार विकेट निकालें, तो बहुत ज़्यादा क्वालिटी नहीं है। काफ़ी सारे लोग इनके ऑलराउंड परफॉर्मेंस को देखने के चक्कर में टीम में पिक करते हैं और मैं दोस्तों 10 मैच में से एक मैच में परफॉर्मेंस करने के लिए इन्हें टीम में पिक नहीं करूंगा। आपको रखना है, आप बाकायदा रख सकते हैं, लेकिन जो मैंने बातें बताई इनको भी ध्यान रखिएगा। और राइट आर्म फास्ट बॉलर के सामने इनका 17 का एवरेज है और मीडियम के सामने 19 का एवरेज है। एन एल एस और आर मेरेडिथ आपको यहाँ पर नजर आ जाएंगे। फिर दोस्तों थॉमस केली, इन्होंने ह्यूरिकेन के सामने 2 में 28 किया है। इनको राइट आर्म मीडियम को खेलने में दिक्कत आती है, 19 का एवरेज है। एलिस और मेरेडिथ का नाम आप फिर से यहाँ पर देख सकते हैं। और हैरी नेल्सन दोस्तों विकेट कीपर है, लेकिन सिर्फ विकेट कीपर है क्योंकि बैटिंग करते नहीं है, बहुत नीचे इनका बैटिंग डाउन है। राशिद खान से भी नीचे बैटिंग करने आते हैं। दो पारियों में तेरह रनों का स्कोर किया है, बारह पारियों में एक सौ उन्यासी किया है और इसके बाद दोस्तों इनके खाते में उनतालीस हाईएस्ट है। पहले बैटिंग करते हुए ग्यारह का एवरेज है, सेकंड बैटिंग करते हुए पच्चीस का एवरेज है। राइट आर्म मीडियम के सामने इन्हें दिक्कत होती है। एलिस और मेरेडिथ दोस्तों डेथ ओवर में कमाल कर सकते हैं। इन दोनों में से किसी एक के खाते में अच्छे विकेट देखने मिलेंगे डेथ में, क्योंकि जो नीचे के प्लेयर हैं, जो डेथ के प्लेयर हैं ना, वो उतने कुछ कमाल के नहीं हैं। और अब आते हैं दोस्तों यहाँ पे राशिद खान। राशिद खान के बारे में मैंने स्टार्टिंग में भी बोला था कि क्या उन्हें टीम में पिक करना है, नहीं करना है। तो पहले तो आप इनका रिकॉर्ड देख लो, दस पारियों में नौ विकेट निकाले हैं ह्यूरिकेन के सामने। लेकिन इसके बाद अब जो आपको दूसरी चीज़ देखनी है कि आपके पास सामने जो टीम है उसमें कितने ऐसे बल्लेबाज जो लेफ्ट हैंड बैटिंग कर रहे हैं। आपको मिलेंगे डार्सी शॉर्ट, मैथ्यू वेड और कैलेब जेवेल। दोस्तों ये तीन प्लेयर आपको लेफ्ट हैंड मिल रहे हैं सामने वाली टीम में जो कि टॉप ऑर्डर में बैटिंग कर रहे हैं। और अगर दोस्तों डार्सी शॉर्ट और मैथ्यू वेड दो ऐसे प्लेयर हैं जिनसे मैं उम्मीद कर सकता हूं कि वो लेग ब्रेक को अच्छा खेल सकते हैं और कंपेयर टू कैलेब जेवेल। तो यहाँ पे अगर दोस्तों ये खड़े रहे तो यहाँ राशिद खान के विकेट मिलने के चांस थोड़े से कम हो सकते हैं। तो राशिद खान को ज़्यादा टीमों में रखने की बजाय कुछ टीमों में पिक करिएगा। और इनका दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टनसी लायक रिकॉर्ड नहीं है हाल फिलहाल की स्थिति में। अगर आपको बनाना है आपकी मर्जी है, वैसे एक आधे टीम में ट्राई कर लेना क्योंकि नाम बड़ा है। इसके बाद हेनरी थॉर्नटन है, ह्यूरिकेन के सामने दो विकेट निकाले हैं, ग्राउंड का रिकॉर्ड अच्छा है, इन्हें हम कैप्टन वाइस कैप्टन बनाएंगे। स्मॉल लीग में भी तेरह में उनतीस विकेट इनके खाते में दर्ज है। पीटर सिडिल का रिकॉर्ड बड़ा देखने लायक है, ग्यारह में तेईस विकेट है। दोस्तों ग्यारह में तेईस विकेट, बड़ा मतलब ये मान के चलिएगा कि ज़बरदस्त किया है और बहुत सारी बैटल्स इन्होंने की हैं। अगर डेथ में गेंदबाजी कर दें तो मैं कह रहा हूं कि इस मैच में आपके लिए जीएल के कप्तान रहेंगे। तीसरा प्लेयर बताया मैंने आपको जीएल के कैप्टनसी के लिए डार्सी लेन और यह है पीटर सिडल। इसके बाद वैसागार है, सात में आठ विकेट इनके खाते में भी दर्ज हैं। पिछले दो मैचेस बड़े अच्छे गए इनके। इस टीम की तरफ से पावर प्ले डेथ ओवर में आपको ये मिल जाएंगे दोस्तों बहुत सारे, सिर्फ एक कॉलिन डी ग्रैंडहोम को छोड़ के बाकी सभी का इस्तेमाल पावर प्ले में हो रहा है। डेथ में पिछले मैच में सिडल ने गेंदबाजी नहीं की क्योंकि बहुत ज़्यादा महंगे साबित हो गए थे। और एलिस कम से कम वेस अगार कम से कम दो ओवर डालते हैं डेथ में। अब यहाँ से कैप्टन वाइस कैप्टनसी की चॉइस देख लीजिए। स्मॉल लीग के लिए है शॉर्ट, थ्रॉन्टन और Short, Matthew Short, D'Arcy Short और थ्रॉन्टन। और इसके बाद अगर हम बात करें जीएल के लिए तो पीटर, मैथ्यू वेड और क्रिस लिन, ये आपके जीएल में काम आ सकते हैं। अब चलिए दोस्तों टीम कॉम्बिनेशन की बात कर लेते हैं। उम्मीद करता हूं कि Telegram पर आप लोगों ने ज्वाइन कर लिया होगा। आज तो आपको जीएल की टीम भी मिलने वाली है। और कल भी दोस्तों हमारे वाइस कैप्टन ब्राउन ही थे, क्या ज़बरदस्त हमारा था ब्राउन ने। अब Telegram पे तो आपने ज्वाइन कर लिया होगा, साथ में जो रियल इलेवन है यहाँ पर आपके लिए क्या क्या ऑफर्स है मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले तो दोस्तों लीडर बोर्ड है पूरे पाँच लाख रुपए का। इसके बाद डिस्काउंट ऑफर क्या चलता है, अगर आप जैसे जीएल खेलने वाले बंदे हो ना तो आपके लिए क्या है, जैसे कि ये दस रुपये एंट्री फीस वाला है, दूसरी में आठ रुपये लगेंगे, फिर आपको यहाँ पाँच रुपये भी लगेंगे। तो मतलब दोस्तों आपको दो या तीन एंट्री अगर फ्री मिल रही है ना तो बड़ा कमाल चीज़ है। इसके बाद अगर आप तीन मेंबर चार मेंबर खेलते ना, सबसे सबसे अच्छा कॉन्टेस्ट पता है मैं इसे मानता हूँ, पाँच सौ रुपये लगाओ पूरे पाँच हज़ार रुपये विन करोगे दोस्तों। टॉप करो सेवन परसेंट विनिंग है तो एक बंदा जीतेगा, लेकिन पूरा हंड्रेड परसेंट दोस्तों बिना ये मान के चलेगा कि आपका एक भी रुपये कमीशन नहीं कटेगा अगर आप फर्स्ट आ जाते हैं तो। तो ये अच्छी चीज़ है, अगर आप रिस्क लेके खेलते हो तो मतलब वन साइडेड विन करोगे, अच्छा विन करोगे। यहाँ पे देखिएगा वेड हमारे विकेट कीपर हैं, क्रिस लिन, बेन मैकडरमोट और एडम हाउस को हमने टीम में पिक किया हुआ है, शादाब खान है, इसके बाद कप्तान शॉर्ट है, वाइस कैप्टन थ्रॉन्टन है, डार्सी, मेरेडिथ, पीटर सिडल और वेस अगार को टीम में रखा है। अब यहाँ पर जो प्लेयर एक चेंज होगा दोस्तों वो होगा सिर्फ आर मेरेडिथ। इसके अलावा आप इन्हीं को इन्हीं का रिप्लेसमेंट देखेंगे मेरी टीम में, बाकी ज़्यादातर आपको यही कॉम्बिनेशन देखने मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी सारी वीडियो समझ में आई होगी। आगे मिलते रहेंगे दोस्तों, नमस्कार, और लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट सब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद जय भारत।